नमस्ते दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Poojagharsansar में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं, यदि महिला के शरीर में उनके अंडाशय से अंडे कम होने लगे या फिर ख़त्म होने लगे तो उन्हें कैसे ये पहचानना है और तुरंत समझ जाना है कि अब इसके आगे आपके माँ बनने की संभावना काफ़ी कम हो रही है। तो ऐसी कंडीशन में जो महिलाएं गर्भधारण करने के लिए कई महीनों से या सालों से कोशिश कर रही हैं, उनके लिए बहुत ही ज़्यादा चिंता का विषय है और इस बारे में हर एक महिला को जानकारी होनी चाहिए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें फ्रेंड्स। और जो भी नए व्यूवर्स हैं वो जरूर चैनल को Subscribe करके बेल आइकन ऑन कर ले ताकि ऐसे ही मोस्ट लेटेस्ट और इन्फॉर्मेशन से भरपूर वीडियो के नोटिफिकेशन आपको प्रतिदिन मिलते रहें और फ्रेंड्स आप जल्द से जल्द गर्भधारण कर पाएँ। आइए दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों गर्भधारण करने के लिए महिला का एक बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, लेकिन कई बार समय से पहले ही जो एग होते हैं, अंडे होते हैं, महिला के शरीर से ख़त्म होने लगते हैं। इसको कैसे पहचानना है, कौन कौन से लक्षण होते हैं, उस बारे में मैं आगे आपको बताने वाली हूँ। लेकिन फ्रेंड्स अगर नॉर्मली हम इंडियन वुमेन की बात करें तो यहाँ पे जो मेडिकली सर्च किया गया है, रिसर्च के दौरान ये पाया गया है कि 45 टू 50 एज जब महिला का होता है तब एग रिजर्व्स ख़त्म होने के कगार पे वो पहुँच जाती हैं। लेकिन आजकल जो लाइफस्टाइल चल रही है इस बारे में कई सारे ऐसे स्टडीज़ हुए हैं जिसमें ये साबित हो गया है कि समय से पहले, यानी हो सकता है कि 35 के एज में या 40 के एज से पहले ही आपके एग रिजर्व्स ख़त्म हो रहे हों या फिर ये किसी भी एज में हो सकता है। तो ये बहुत गंभीर और चिंता का विषय है और इस बारे में हर महिला को अवेयरनेस होना चाहिए ताकि वो समय पे प्रेगनेंसी प्लान करके माँ बनने का सुख प्राप्त कर पाए। अगर आप माँ नहीं बन पाई हैं तो इन सारे लक्षणों को जानने के बाद इमीडिएट आपको क्या करना है मैं वो भी जानकारी देने वाली हूँ। दोस्तों देखिए, अगर आपके एग्स की क्वान्टिटी जो है वो ख़त्म होने वाली है तो क्या होता है फ्रेंड्स, जब भी महिला बर्थ लेती है तो उसका जो ओवरी होता है, अंडाशय होता है, इसमें कुछ एग रिजर्व्स रहते हैं जो बाय बर्थ महिला को मिलता है। ये एक नॉर्मल और प्राकृतिक प्रक्रिया है। जब आपकी पीरियड स्टार्ट होती है, यानी कि नॉर्मली 12 से 15 या 16 साल के अंदर किसी भी फीमेल्स का जो पीरियड है वो स्टार्ट हो जाता है, तो इसी में से कुछ एग जो होते हैं वो मैच्योर होते हैं, ट्यूब्स के अंदर आते हैं और हर महीने एक एग जो है वो पीरियड के दौरान आपका जो है बाहर होते रहता है। अभी इस एग का मैच्योर होना और इस एग की क्वांटिटी सही होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, जो एक एज तक ही निर्धारित होती है। जैसे जैसे महिला का एज बढ़ते जाता है ये एग रिजर्व्स खत्म होते जाते हैं। और सबसे ज़रूरी बात यह है कि गुड क्वालिटी ऑफ एग ख़त्म होने की वजह से महिला गर्भधारण नहीं कर पाती है। बहुत सारे एग तो होते हैं लेकिन वो सभी एग कैपेबल नहीं होते हैं गर्भधारण करने के लिए, इसलिए महिला का जो गुड क्वालिटी ऑफ एग होता है उसका रिजर्व्स होना काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है, जो समय बढ़ती जाती है इसकी वजह से कम होते जाते हैं। तो अब फ्रेंड्स हम ये जानते हैं कि अगर आपके एग रिजर्व्स यानी जो एग की संख्या है, अंडे की संख्या है, वो ख़त्म हो रही है या कम हो रही है, गुड क्वालिटी ऑफ एग ख़त्म हो रहा है, तो उसके कौन कौन से लक्षण आपको दिखने वाले हैं। फ्रेंड्स इस कंडीशन को कहा जाता है मोनोपॉज कहा जाता है फ्रेंड्स, और ये हर एक महिला में एक उम्र पे होता है, लेकिन जिन महिलाओं में समय से पहले स्टार्ट हो जाता है उनमें क्या होता है फ्रेंड्स कि गर्भधारण करने की शक्ति खत्म हो जाती है। अब फ्रेंड्स इसको कैसे जानेंगे लक्षण के तौर पे, तो सबसे पहली बात ये होती है कि जिन महिला को एग रिजर्व्स खत्म होने वाले होते हैं उसके कुछ महीने पहले या साल भर से पहले आपको लक्षण महसूस होने लगेंगे कि अब आप मोनोपॉज में जा रही हैं। सबसे पहला जो लक्षण होता है वो ये होता है कि अगर आपकी पीरियड साइकिल काफ़ी ज़्यादा लंबी हो रही है या फिर हो सकता है कि हर महीने आती ही नहीं है, तो ये एक बहुत मेन और गंभीर समस्या है कि आपके गुड क्वालिटी ऑफ एग ख़त्म हो रहे हैं। दूसरा कारण होता है फ्रेंड्स साइंटिफिक कि जो शरीर है वो एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन हर महीने प्रोड्यूस करता है आपको प्रेग्नेंट बनाने के लिए और आपकी ओवुलेशन और पीरियड साइकिल को रेगुलेट रखने के लिए। तो एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल धीरे धीरे कम होने लगता है और ये आपको ऑटोमेटिक मोनोपॉज की तरफ लेके चला जाता है और इस कंडीशन में आपकी एग जो है वो ख़त्म होने लगती है और एस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रॉन का जो प्रोडक्शन है बॉडी धीरे धीरे बंद करने लगता है। इसके साथ ही फ्रेंड्स कई सारी महिलाओं को यूटीआई इन्फेक्शन भी हो सकता है, क्योंकि इस दौरान जब आप मोनोपॉज की तरफ बढ़ती रहती हैं, जब आपके एग रिजर्व्स ख़त्म होने के कगार पे होते हैं, तो आपके सर्वाइकल म्यूकस बनना बंद हो जाती है, बहुत ज़्यादा ड्राइनेस होती है और इसकी वजह से आपको इन्फेक्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं, यूरिनरी इन्फेक्शन होने के चांस काफ़ी ज़्यादा होते हैं फ्रेंड्स। और साथ ही साथ ऐसी महिलाओं में सिर दर्द, थकावट, चिड़चिड़ापन ये सब काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। कई सारी महिलाएं डिप्रेशन में चली जाती हैं, म्यूकस जो आपका प्रोड्यूस होता है वो होना बंद हो जाता है। कई सारी महिलाओं को जब इंटरकोर्स करते हैं उस समय काफ़ी ज़्यादा दर्द भी होता है क्योंकि इतना ज़्यादा ड्राइनेस हो जाता है। कई सारी महिलाओं को मन ही नहीं होता इंटरकोर्स करने का। तो ये सारे एक अहम लक्षण होते हैं जो कि आपको ये दर्शाते हैं कि आप मोनोपॉज की तरफ जा रही हैं। इसके बाद क्या होता है फ्रेंड्स कि कई सारी महिलाओं के पीरियड में फ़्लो ही नहीं आता है, एक दिन ही पीरियड होता है, फ़्लो भी अच्छा नहीं होता है, तो ये भी एक इंडिकेशन है कि आपके एग रिजर्व सब खत्म हो रहे हैं। फ्रेंड्स इन लक्षणों को देखने के बाद अगर आप मेडिकल ट्रीटमेंट लेते हैं तो क्या किया जाता है फ्रेंड्स, जो बचे एग होते हैं उन्हीं को, उनकी क्वालिटी को अच्छी करने के लिए आपको कुछ इंजेक्शन्स लगाए जाते हैं। ये बेसिकली हार्मोनल इंजेक्शन होते हैं जो प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन के लेवल को ठीक करने के लिए लगाया जाता है। बट फ्रेंड्स इसमें कोई भी कंफर्मेशन नहीं होता है कि इससे गर्भधारण आपका हो जाएगा। ये एक 50% चांसेस होता है कि आपको गर्भधारण हो सकता है। अगर बेसिकली महिला का पूरा ही एक ख़त्म हो गया है गुड क्वालिटी, तो फिर आपको गर्भधारण होगा ही नहीं। आप किसी भी प्रकार के इंजेक्शंस हार्मोन के लगवा लें या फिर आप मेडिकल से दवाई वगैरह ले लें, किसी भी कंडीशन में आपको गर्भधारण नहीं होगा। इस वजह से ये सारे कंडीशन को बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंस दीजिए। अगर आपको ऐसा कोई भी इंडिकेशन आपका बॉडी दे रहा है तो विदाउट टाइम वेस्ट किए हुए एक अच्छे गायनेकोलॉजिस्ट से मिलना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और आपकी लाइफ स्टाइल और डाइट में चेंजेस करना ज़रूरी है, जिससे कि आप गर्भधारण करने के लिए कैपेबल हो सके और जो बचे हुए आपके गुड क्वालिटी ऑफ एग है उनमें जल्द से जल्द गर्भधारण करने का प्रक्रिया स्टार्ट किया जाए। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा नॉलेजेबल और अच्छी होगी। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और अगर आपको कोई भी डाउट है इस वीडियो से रिलेटेड तो कमेंट सेक्शन में बिल्कुल फ्रिक्वेंटली पूछ सकते हैं। नए व्यूअर्स जरूर चैनल को Subscribe करके बेल आइकन ऑन कर दें। आज के लिए दोस्तों इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही एक नए टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, टेक केयर, नमस्कार।